अब मैं आ चुका हूँ अपार्टमेंट पे जो कि 1760 स्क्वेर फिट में 3 प्लस सर्वेंट का अपार्टमेंट रहने वाला है तो इस वक्ड़ों में इसके ड्राइंग डाइनिंग एरिया में आप देख सकते हैं कितना वंडरफुल साइज है यह द्राइंग डाइनिंग एरिया का डाइंग रूम के साथ है हमें एक अटाइच बालकणी मिलती है तो आईए ममें आपको बालकणी का व्यू दिखाता हूं कितना बहतरीन विउ है आप देख सकते हैं सामने balcony से हमें बिलकुल project का internal view मिलता है सामने club house है swimming pool है और आप देख सकते हैं कि दवारका express वी भी कितना clear दिख रहा है क्योंकि दवारका express वे से ही इसकी approach route रहने वाली है जैसे कि मैंने आपको बताया था सामने कॉंशेंट का कमर्शियल है यह आप देख रहें कंस्रेक्शन चल रही है यहाँ पर भी बहुत ही भैतरीन व्यू होने वाला है क्योंकि यह एलान का प्रोजेक्ट आ रहा है यहाँ पर तो आईए हम आपको इसके फर्स बेड्रूम की तरफ लेकर चलता हूं फर्स बेड्रूम दिखाने से पहले मैं आपको इसका किचन दिखाता हूं तो आईए यह हमारा किचन है अब देख सकते हैं यह हमारा किचन का साइज देख सकते हैं आप कितना बड़िया साइज है और इसके साथ ही हमें मिलती है यूटिलिटी बालकनी जो की सर्वेंट रूम से connected है आप देख सकते हैं कि इस तरफ हमारी utility balcony आ जाती है और इसके इस तरफ ही यहाँ पर servant room है servant room के साथ भी हमें attached washroom मिलता है इसमें भी सारी sanitary feeding builder ने करा के दिये और यह हमारा servant room है आप देख सकते हैं servant room का भी size काफी अच्छा है और यह बिल्कुल main door है यहाँ पर सीधा आप यहाँ से exit करें तो सीधा lift lobby में पहुचेंगे तो आईए अब मैं आपको इसके first bedroom की तरफ लेकर चलता हूँ first bedroom हमें हमाएं builder ने wooden flooring लगा कर दिये first bedroom के साथ हमें attached balcony attached washroom मिलता है तो आईए अब मैं आपको इसकी balcony से view दिखाता हूँ कितना बहतरी view रहने वाला है इस balcony से भी और इस balcony से भी हमें बिल्कुल same project का internal view मिलता है सामने club house देखी लिया आपने swimming pool देख लिया तो आईए हमें आपको इसका washroom दिखाता हूँ जिसमें सारी fittings builder ने करा के दिया है और इस room के साथ हमें एक wardrobe space भी अलग से मिलता है तो यह ह हमारा second bedroom है इसमें बिल्डर ने wooden flooring करा कर दिये इसके साथ हमें attached washroom मिलता है washroom में भी सारी century fitting हो रखी कितने बढ़िया century fittings builder ने करके दिये इसके साथ हमें window मिलती है ventilation के लिए इसका size बहुत ही बहतरी ने तो finally अब हम आगे हैं इसके master bedroom में यह हमारा master bedroom रहने वाला इसके अलग से मिलता है तो आइए मैं आपको पहले balcony का view दिखाता हूं इस balcony से भी बिल्कुल हमें same internal view मिलता है जैसे कि आपने देखा था same project के internal view मिल रहा है हमें सामने द्वार का express वे है इंडिया बूल्स Enigma का project है सामने construction है एलान की तो आने ओले टाइम में इसका भी view बहुत ही बहतरीन हो जाएगा तो आइए मैं आपको इसका dressing area और attached washroom दिखाता हूं यह हमारा dressing area इस वक्त मैं इसके dressing area पर खड़ा हूं इसके साथ ही हमें attached washroom मिलता है जो कि master bedroom से attached है और इसमें भी सारी sanitary fitting builder ने करा कर दिये तो आईए हम मैं बात करूँ इसमें builder ने हमें क्या क्या लगा कर दिया है तो इस प्रोजेक्ट से और अधिक जानकारी के लिए नीचे दिये गए नंबर पर आप call कर सकते हैं और हमारे office भी विजिट कर सकते हैं हमारा office भी sector 106 गुड़वाओं ऑन दौका express paper है तो इस apartment से औ पर call करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें thank you